हेलो गाइस हम सेकेंड चेप्टर कर रहे थे तो तिल ना हमने यहां तक फिनिश कर लिया है आज हम परेंगे यूस केस मॉडलिंग ठीक है चलिए शुरू करते हैं नोड्स हमने रजी पी नोड टॉट इन से लिया है आप से रिफर कर लिजेगा तो यह तो सुनते हैं तो यह तो हिस्ट्री लिखिये कौन कव आया कौन मड़ा कौन 1993 में पढ़ लेना मुद्द की बात दिखते हैं तो यूस केस मॉडल फोर अनी सिस्टम कंसिस्ट आफ सेट ओप यूस केस चेकर रहे हैं इसमें आपको एक्जामपल दिया हैं कि आपका यूस केस डागरम में यूसर है लाइबरियन है यूसर है वो लॉगिंग कर सकता है लाइबरियन है वो भी लॉगिंग कर सकता है यूसर है बुक को रिन्यू कर सकता है ठीक है लाइबरियन उसका वो खुल्सिल करेगा हमारे लिए यूसर सर्च करेगा बुक को लाइबरियन भी सर्च कर सकता है ठीक है यूसर कोई बुकी הबthese चएक करेगा, लाओबेनी मी चेक कर सकता है, यूजर कोई रिजर्व कोई OT कि सर्षान, बूजर रिजर्व सकता है किसी गोक को, यूजर अपनोा ऑचाउंट रिजर्वक कर सकता है, ठीक है, अकाउंट चेक करना बेर कोड़ी опять है, किसी ऐसले हैं, बधर को पलर क्र So use case का बहुत बड़ा एक एडवांटेज है इसका एडवांटेज यह है कि हम सेम टैप के बीएवियर को किक है, डिफाइन कर सकते हैं बिना इंटर्नल स्ट्रक्चर को डिफाइन करें मला हमारे class, हमारे student module में कौन-कौन से attribute बिना को डिफाइन करें हम सीज़ सीज़े उसमें जो main main features से उसको देख सकते हैं यह इसका बहुत बड़ा फायदा है The use case do not mention any specific हम कोई algorithm रिवील नी कर रहें हम सीज़े मुद्धियात कर रहें तो यह बहुत अच्छी abstraction है कि internal data हमारा कुड़ा safe है structure भी software का a use case typically represent a sequence of interaction between the user and a system system और user के भीच में जो भी interaction है वो सब use case बहुत अच्छी दिखाता है जिसाब में दिखाए यह use case हीदा कि आपीची आप साहज़ पादे है कोहां का interaction हो रहा है user का और live it in का system का this instruction consists of one main line sequence the main line sequence represents normal interaction between the user and system the main line sequence is most occurring system interaction तो यह जो हमारा user से और यह जो हमारा यह line गई है यह main line है तो अच्छी कैसी का instruction फोलो रहा है representation of a use case use case can be different by drawing a use case diagram हमने use case diagram बना ले तो बहुत हो रहा writing and accompanying text elaborating the drawing ठीक है उसकी drawing बनाए उसमे उसका लिख देंगे कि यह model की चीज का है in this use case each use case represented by the ellipse ठीक है तो यह हर एक use case है यह ellipse सिर्कल नहीं है यह ellipse है उससे ellipse represent होगा और rectangle हम रिप्जेंट करेंगे system की boundary ठीक है ऐसी आपको बता चुका हूँ हम पहले ठीक है so text description क्या है हमने जो एक ellipse में लिखा है उसका क्या मतलब है तो हर एक जो ellipse में जो भी चीज है जैसे यह लोग इन लोग इन लोग इन एक use case है और वो ellipse में represented है तो यह यह लिखा है contact person की कौन ने उसको contact किया है तो यह इस use case को लोग इन को user ने इंट्रेक किया है लाइवेड ने किया है यह यूजर ने किया है यह कौन है इसके contact person है एक्टर्स कौन कौन है हमारे उससाब एक्टर्स है जो भी इसमें use case लिखे हुए प्री कर्डिशन जब भी उसको condition fulfill हो जो यह लोग इन के लिखे जो यह लोग इन करने से पहले इसकी अथेंटिशिपी सही उसको यूजरने पास्टर्स करेक्ट होना ज़िए तब इसमें लोग इन वोग इन पाएगा प्री कर्डिशन पोस्ट कर्डिशन उसके समझ लिए नन फंक्शनल रिक्वार्मेंट उसकी मैं अपदा चूं क्या होता है exceptions नहीं आने चाहिए run time पे sample dialogues ठीक है यह कुछ आपके use case ही होते है specific UI requirements ठीक है कैसे क्या screenshot होने चाहिए समझ पाए developer और user दोनों कैसे क्या बनाना है डॉक्यूमेंट की difference नहीं पर है जहांसे आपने difference लिए कि यह सब था आए थिए आपको clear होगए आपको like करना मस बूलेगा thank you